Hi guys, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। चाहे आपकी स्किन पे कितनी भी सालों पुरानी टैनिंग हो, डर्ट हो, गंदगी हो, बहुत ही इजीली कम्प्लीटली आप इसको पहली बार में ख़त्म कर सकते हैं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है ना, इतना ज़्यादा अमेजिंग ग्लो देता है ये आपको और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली आपकी स्किन पे वर्क करता है। चाहे कितनी ही टैनिंग हो, चाहे कितना ही कालापन हो सालों पुराना, उसको पहली ही बार में ख़त्म कर आपको ग्लोइंग फ्लॉलेस स्किन देने के साथ साथ जो है आपकी स्किन को डीपली क्लीन करता है। एंड ये रेमेडी बनाने में भी बहुत ज़्यादा आसान है, जितनी बनाने में आसान है ना उतनी ही ज़्यादा इफेक्टिव है। गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस थोड़ी सी भी पसंद आती है ना तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करा करें एंड और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक एम्प्टी बाउल को ले लिया है।
Let's get started.
उसके बाद जो है यहाँ पे मैं दो चम्मच के करीब रॉ मिल्क ले लूँगी। रॉ मिल्क से मतलब है कच्चा दूध जिसे उबाला ना गया हो। एंड सबसे अच्छी चीज़ जो है रॉ मिल्क के हमारे स्किन पे बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये आपकी स्किन को नेचुरल तरीके से क्लींस करता है। मिल्क में होती है nourishing and moisturising properties and सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है इसके सब सरप्राइजिंगली बेनिफिट है हमारे स्किन पे। एंड जो सबसे अच्छी चीज़ है ना, ये आपकी स्किन में अगर टैनिंग हो गई हो, ज़िद्दी से मैल हो गई है, तो उसको ख़त्म कर आपको रेडियंट स्किन देने में हेल्प करता है। अगर आपको पिंपल एंड एक्ने की प्रॉब्लम है, कई बार हमारे हाथों पैरों पे कालापन के साथ साथ जो है दाने दाग धब्बे जमा हो जाते हैं, तो उसको भी ये कम्प्लीटली ख़त्म करता है। इस रेमेडी का इस्तेमाल जो है आप हाथों पैरों के साथ जो है फेस पे भी कर सकते हैं। के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पिंच ऑफ के करीब Turmeric. किचन वाली हल्दी आपने नहीं लेनी है, आपने लेनी है ऑर्गेनिक Turmeric जो आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगी। ना मिले तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन किचन वाली हल्दी कभी भी आपने जो है इस्तेमाल नहीं करनी है। Turmeric जो है स्किन की लाइटनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करती है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ चीज़ है ना, ये आपको नेचुरल ग्लो प्रोवाइड करती है। अगर आपको एक्ने है, दाने हैं, दाग धब्बे हैं पूरे शरीर पे, तो उसको भी ख़त्म करती है। एंड जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ना, ये आपकी झुर्रियों को ख़त्म करती है, एजिंग को स्लो डाउन करती है। तो यहाँ पे जो है पिंच ऑफ के करीब मैं Turmeric को ले लूँगी। अच्छा जी, उसके बाद जो है हम यहाँ पे एक चम्मच के करीब coconut oil को ले लूँगी। यहाँ पे मैंने ये coconut oil लिया है, अगर आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरवाइज जो भी ऑयल आपको सूट करता हो, like almond oil, olive oil, तो आपने उसका इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे जो है एक चम्मच के करीब जो है मैं coconut oil को ले लूँगी। Coconut oil के हमारे स्किन पे अमेजिंग बेनिफिट है। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, coconut oil हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से जो है हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है, हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाता है।
फाइन लाइन को एंड रिंकल को मिनिमाइज करता है एंड सबसे जो अच्छी चीज़ है कोकोनट जो है हीलिंग का भी बहुत अच्छी तरीके से काम करता है। इजीली हमारे स्किन पे एब्जॉर्ब हो जाता है एंड ये नेचुरली जो है आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड हेल्दी बनाता है। तो यहाँ पे एक चम्मच के करीब मैं coconut oil को इसमें डाल दूंगी। अच्छा जी, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के करीब शुगर। एंड मैं आप लोगों को बता दूं शुगर जो है वो हमारे स्किन के लिए अमेजिंगली Benefits है इसके। नेचुरल एक्सफोलिएटर की तरह हमारे स्किन पे काम करता है। एंड सबसे जो अच्छी चीज़ है बेस्ट स्क्रब होता है हमारे स्किन के लिए शुगर एंड हमको ईजिली घर पे बहुत ईजिली मिल जाती है। ये आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाती है एंड जो डीपली क्लीन करने के साथ साथ आपकी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज रखती है एंड आपके कॉम्प्लेक्शन को बहुत ही ईजिली लाइटन करती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा टैनिंग, ज़िद्दी सी मैल हो गई है तो शुगर का जो स्क्रब होता है वो अमेजिंगली वर्क करता है। तो यहाँ पे जो है एक चम्मच के करीब मैं इसमें शुगर को ऐड करूँगी। इस रेमेडी को आपने बना के नहीं रखना है, जैसे आपने बनाना है वैसे ही आपने जो है इसका इस्तेमाल करना है। अच्छा जी, उसके बाद इसमें हाफ चम्मच के करीब मैं हनी को ऐड कर लूँगी। हनी जो है आपके पास जो भी अवेलेबल है आपने उसको ऐड करना है। गाइस हनी के हमारे स्किन पे अमेजिंग बेनिफिट है। सबसे जो अच्छी चीज़ है ये हमारी स्किन को डीपली जो है मॉइस्चराइज्ड हाइड्रेट रखने के साथ साथ जो है हमारी प्रीमेच्योर एजिंग पे बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है। एंड जो सबसे अच्छी चीज़ है ना, ये बहुत ही ईजिली जेंटली जो है हमारी स्किन को क्लींस करता है, हाइपर पिगमेंटेशन को ख़त्म करता है, लाइटन करता है स्कार्स को एंड ब्रेकआउट्स एंड एक्ने से फाइट करता है। तो जो हनी है इसके हमारे स्किन पे अमेजिंग बेनिफिट है। उसके बाद ये सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अच्छा जी, मैं आप लोगों को बता दूं, फेस पे हो, हाथों पैरों पे हो, पूरी बॉडी पे हो, कहीं पे भी आपको बहुत ज़्यादा ज़िद्दी सी टैनिंग हो, मैल जमा हो गई हो सालों पुरानी, जो निकलने का नाम नहीं लेती, लेकिन ये अमेजिंग रेमेडी जो है सालों पुरानी टैनिंग को तो ख़त्म करेगी करेगी, आपकी स्किन को डीपली क्लीन करने के साथ साथ जो है आपकी स्किन को नेचुरल तरीके से सॉफ्ट एंड मॉइस्चराइज्ड बनाएंगे। इस्तेमाल करने का तरीका भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस रेमेडी को आपने बना के नहीं रखना है, जैसे आपने बनाना है वैसे आपने इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने क्लीन हाथों पर, पैरों पर, फेस पे जो है आपने इसको अच्छी तरीके से इस तरीके से अप्लाई करना है और अच्छी तरीके से जो है आपने इसका स्क्रब करना है। जितना भी टैनिंग है, डर्ट है, आप इससे बहुत ही इजीली जो है ख़त्म कर सकते हैं। एंड मैं आप लोगों को बता दूं कि बहुत टाइम से इस रेमेडी का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, मुझे बहुत अच्छे Benefits मिले हैं। एंड जितना भी सालों पुराना टैनिंग है, बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसको शावर से पहले कर सकते हैं ताकि जितना भी टैनिंग है, डर्ट है, उसको बहुत ही इजीली आप इसको ख़त्म कर पाओ। एंड मैं आप लोगों को बता दूं, फुल बॉडी पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये इतनी ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करती है, ये आपकी स्किन को ड्राई नहीं होने देगी। पैची सी, ड्राई सी, सैगी सी स्किन में भी जान ऐड करती है एंड Glowing skin देने के साथ साथ जो है आपको बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस स्किन देने में हेल्प करती है। एंड ये डीपली मॉइस्चराइज्ड भी करती है। एंड सबसे जो अच्छी चीज़ है, ये सारी ही चीज़ें जो हमने इसमें ऐड करी है, ये जो है स्किन की लाइटनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करती है। तो अच्छी तरीके से पाँच से सात मिनट जो है आपने इसको मसाज करना है। जितना भी टैनिंग है, डर्ट है, बहुत ही ईजीली जो है हम इससे ख़त्म कर सकते हैं। तो पाँच से सात मिनट जो है मसाज करने के बाद जो है आपने इसको अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है। एंड सबसे जो अच्छी चीज़ है ना, ये आप इसका इस्तेमाल फेस के साथ साथ फुल बॉडी पे कर सकते हैं। पाँच से सात मिनट के बाद जो है अच्छी तरीके से मसाज करने के बाद अपने हाथों पैरों को, फेस को अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिए। इसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें coconut oil को ऐड किया है, जो नेचुरल मॉइस्चराइज़र की तरह हमारी स्किन पे काम करता है एंड Glowing skin देने में बहुत ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है इंस्टेंट आपको ब्राइटनिंग स्किन देने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अच्छा जी, और सारी ही चीज़ें आपको घर से बहुत ही ज़्यादा इजीली मिल जाती है एंड ये अमेजिंगली वर्क करती है। आई होप कि वीडियो भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। अगर ऐसा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करा करें और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and subscribe us for more videos.